ये हैं हेमंत भाई, जिन्होंने काशीपुर लालकुआं रेलखंड पर पड़ने वाले बाजपुर रेलवे स्टेशन से स्टेशन अपडेट बनाकर हमें भेजा। हेमंत भाई, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, थैंक यू सो मच. आप जहाँ कहीं भी रहें, खुश रहें, आबाद रहें। आज के इस वीडियो में हम बाजपुर रेलवे स्टेशन से आप लोगों के लिए स्टेशन अपडेट लेकर आए हैं। देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर फर्श बनाने का काम चल रहा है, अभी अधूरा है। आधे प्लेटफॉर्म पर फर्श बनाने का काम पूरा कर लिया गया है, आगे भी चलकर आप लोगों को दिखाएंगे। इसके अलावा काशीपुर से बरेली के बीच में चलने वाली अनारक्षित स्पेशल ट्रेन, उसका संचालन भी विद्युत लोको के द्वारा किया जाने लगा है। जीरो तिरपन पैंतीस ऑब्लिक छत्तीस नंबर की ट्रेन काशीपुर से बरेली के बीच में चलती है और हम आप लोगों को जीरो तिरपन छत्तीस नंबर की ट्रेन का वीडियो दिखाएंगे वेब फोर लोको के द्वारा, जिसका संचालन किया गया, जो काशीपुर जंक्शन रेलवे स्टेशन पर लगभग नौ सवा नौ बजे के करीब में पहुंची। तो लगभग पंद्रह मिनट की देरी से ये ट्रेन आई बाजपुर रेलवे स्टेशन पर। यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड्स, तो फर्श बनाने का काम चल रहा है, प्लेटफॉर्म को ऊंचा किया गया है। पहले ही कई बार अपडेट दे चुका हूँ, आप लोग देख लीजिएगा। तो फिर से एक बार अपडेट दे रहे हैं रात के समय में। इसके अलावा पूरे उत्तराखंड में रेल इलेक्ट्रिफिकेशन का काम कंप्लीट किया जा चुका है और अब सभी दिशाओं में इलेक्ट्रिक लोको के द्वारा ट्रेनों का संचालन शुरू होना बाकी है। कुछ ट्रेनों का संचालन इलेक्ट्रिक लोको के द्वारा हो रहा है। काठगोदाम से चलने वाली कुछ लंबी दूरी की जो ट्रेनें हैं वो अभी इलेक्ट्रिक लोको के द्वारा संचालित नहीं हो रही हैं। राजस्थान की ओर जाने वाली कुछ ट्रेनें, जैसे कि जैसलमेर को जो ट्रेन जाती है काठगोदाम से चलकर वाया दिल्ली होते हुए, तो राजस्थान में कहीं-कहीं पर अभी रेल इलेक्ट्रिफिकेशन का काम कंप्लीट नहीं हुआ है, जिसकी वजह से अभी भी डीजल लोको के द्वारा ही उस ट्रेन का संचालन हो रहा है। और वहीं अभी उम्मीद यही की जा रही है कि रामनगर से बांद्रा टर्मिनस को चलने वाली साप्ताहिक सुपरफास्ट एक्सप्रेस ट्रेन का संचालन भी विद्युत लोको के द्वारा जल्द ही शुरू हो सकता है। तो पुराने समय में काफ़ी नीचे यहाँ के प्लेटफॉर्म हुआ करते थे सभी जगह पर, और अब थोड़ा सा यहाँ पर हाई लेवल का प्लेटफॉर्म बनाया गया है, हाई लेवल की तरह। हालांकि उस तरह का नहीं बनाया गया हाई लेवल जो मुरादाबाद या बरेली रेलवे स्टेशन पर है, उससे थोड़ा नीचे ही है। आप इसको मीडियम लेवल का भी समझ सकते हैं। तो यहाँ पर भी फर्श बनाने का काम पूरा कर लिया गया है। थोड़ा सा देखिएगा फ्रेंड्स सामने, तो जीरो तिरपन छत्तीस नंबर की ट्रेन आ रही है जो बरेली से काशीपुर के लिए आती है। हालांकि ये ट्रेन कासगंज की दिशा से भी आती है, तो इसमें जो डेस्टिनेशन वाला है वो काफ़ी कुछ इसमें लिखा हुआ है। भरतपुर भी लिखा होगा, काशीपुर भी लिखा होगा, बरेली भी लिखा होगा, कासगंज भी लिखा होगा, टनकपुर भी लिखा होगा। तो वह फोर लोको के द्वारा इस ट्रेन का संचालन किया जा रहा है। सामने देख सकते हैं फ्रेंड्स। अगर यहाँ पर भी दो प्लेटफॉर्म होते तो यहाँ पर जो स्टेशन है फुट ओवर ब्रिज का निर्माण भी कराया जाता है यहाँ पर। तो काशीपुर की दिशा में ये ट्रेन आगे जाएगी। अभी यहाँ पर प्लेटफॉर्म नंबर एक पर अराइव कर रही है जीरो तिरपन छत्तीस नंबर की ट्रेन। हालाँकि हेमंत भाई का कहना है दिन में जो अभी ट्रेनें चल रही हैं वो अभी इलेक्ट्रिक लोको के द्वारा नहीं संचालित की जा रही हैं, वो डीजल लोको के द्वारा ही संचालित की जा रही हैं। तो हो सकता है इसी महीने के अंतर्गत उन ट्रेनों का संचालन भी विद्युत लोको के द्वारा शुरू कर दिया जाए। यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये देखिए प्लेटफॉर्म के दूसरे एंड पर हम पहुँच रहे हैं धीरे धीरे। तो फर्श बनाने का काम यहाँ पर भी कर लिया गया है। मेड़ बनाई गई है सिंचाई के लिए कि यहाँ पर पानी भर दिया जाता है तो फर्श की सिंचाई हो जाती है। आगे भी देख सकते हैं फर्श कंप्लीट है, पहले ही काम कंप्लीट कर लिया गया था, लेकिन अभी भी काम पूरा नहीं किया गया है, जैसा कि मैंने वीडियो की शुरुआत में ही आप लोगों को दिखाया था। तो इस रूट से भी बड़ी महत्वपूर्ण ट्रेनें निकलती हैं, लालकुआं आनंद विहार, लालकुआं अमृतसर, रामनगर बांद्रा टर्मिनस। तो अच्छी अच्छी ट्रेनें हैं। ये देखिए, तो ये जो दिशा है ये लालकुआं की हो गई। फिलहाल काशीपुर से बरेली के बीच में विद्युत लोको के द्वारा जो ट्रेन का संचालन है वो दो तीन दिन पहले ही शुरू हो गया था और आज हमें वीडियो मिला तो हम आप लोगों को दिखाने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। पूरी जानकारी हम आप लोगों को देने की कोशिश कर रहे हैं एन ई आर इज्जत नगर मंडल से संबंधित। तो जैसे जैसे मुझे वीडियो मिलते जाएंगे आप लोगों को भी वीडियो के माध्यम से हम अपडेट देते जाएंगे। चूँकि काशीपुर से बरेली के बीच में जो ये सुबह ट्रेन जाती है साढ़े पाँच बजे के करीब में, तो उस समय अंधेरा भी होता है, ठंड भी होती है, तो इस वजह से हेमंत भाई ने रात में ही वीडियो बनाकर हमें भेजा। हम चाहेंगे आप लोग भी हेमंत भाई का शुक्रिया ज़रूर अदा करें, क्योंकि उन्हीं की वजह से हम आप लोगों को LalkuanKashipur सेक्शन का अपडेट देते आए हैं अभी तक। तो यहाँ पर भी देख सकते हैं फ्रेंड्स, बाएं दिशा में जो फर्श बनाने का काम है वो नहीं हुआ है यहाँ पर, लेकिन मिट्टी डालने का काम हो गया है। और उम्मीद यही की जा रही है कि इसी महीने बाजपुर रेलवे स्टेशन पर जितना भी ये सिविल वर्क या रेनोवेशन का काम चल रहा है वो कंप्लीट कर लिया जाएगा। अगर आप लोग भी हमें वीडियो भेजना चाहें तो भेज सकते हैं। मेरा व्हाट्सअप नंबर वीडियो की शुरुआत में ज़्यादातर दिया हुआ है, दिया हुआ होता है। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा। दुआओं में याद रखिएगा, अपना ख्याल रखिएगा। अगले वीडियो में मिलेंगे एक नई अपडेट, एक नई जानकारी के साथ। जय हिंद, जय भारत।